हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम NarendraModi जी के द्वारा बताए गए आत्मनिर्भर भारत अभियान के बारे में जानेंगे। आत्मनिर्भर भारत अभियान की फाइव पिलर्स जो हैं वह कौन कौन सी हैं, जिसकी चर्चा NarendraModi जी के द्वारा किया गया है। तो वह फाइव पिलर्स जो है वह है इकोनॉमी, इंफ्रास्ट्रक्चर, सिस्टम, डेमोग्राफी और डिमांड। ये जो है आत्मनिर्भर भारत अभियान के फाइव पिलर्स हैं। फर्स्ट है इकोनॉमी। एक ऐसी इकोनॉमी जो इंक्रीमेंटल चेंज नहीं बल्कि क्वांटम जंप लाए। मतलब कि इंक्रीमेंटल चेंज मतलब क्या होता है, जैसे कि कोई भी चेंजेस जो होती है वो सीढ़ी दर सीढ़ी होती चल जाती है, यानी कि स्टेप वाइज जो चेंजेस होते हैं। ऐसा चेंजेस हमें नहीं चाहिए, बल्कि हमें क्या चाहिए, क्वांटम जंप चाहिए। जैसे कि सीढ़ी में हो गया, जैसे सीढ़ी होती है ना, उसी तरीके से आप फर्स्ट से सीधे नाइन्थ सीढ़ी पर चली गई या टेंथ पे चले गए, तो इस तरीके से चेंजेस हो जो कि हाई चेंज होनी चाहिए, जिसे ही क्वांटम जंप कहा गया है। तो एक ऐसी इकोनॉमी जो इंक्रीमेंटल चेंज ना होकर क्वांटम जंप लाए, ऐसी तरीके की इकोनॉमी आत्मनिर्भर अभियान में बताया गया है। दूसरा जो है बोला गया है इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में। इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब ऐसा स्ट्रक्चर जो आधुनिक भारत की पहचान बने, यानी कि इसका जो स्ट्रक्चर है, हमारे जो आत्मनिर्भर अभियान से भारत की स्ट्रक्चर बनेगा, यानी कि बुनियादी इसकी ढांचा बनेगी, इसका जो संगठन बनेगा वह एक अलग ही आधुनिक भारत की हमारी जो पहचान बनेगी। इससे आत्मनिर्भर अभियान से भारत एक अच्छा देश बनकर सामने आएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर सिस्टम के बारे में बताया गया है। एक ऐसा सिस्टम जो बीती शताब्दी की रीति नीति नहीं बल्कि इक्कीसवीं सदी के सपनों को साकार करने वाली टेक्नोलॉजी ड्राइवन व्यवस्थाओं पर आधारित है। अब यहाँ पर एक बात टेक्निकल वर्ड है यहाँ, टेक्नोलॉजी ड्रिवन। इसका क्या मतलब है? टेक्नोलॉजी ड्रिवन मतलब जैसे कि हम हो गया ऑनलाइन क्लासेस हो गए, जैसे कि हम लोग ऑनलाइन क्लासेस हो गई, ऑनलाइन शॉपिंग, ये सब हो गया, तो इस पर ज़्यादा यहाँ पर फोकस दिया गया है टेक्नोलॉजी के ऊपर। नेक्स्ट है डेमोग्राफी। डेमोग्राफी की दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रेंट डेमोग्राफी हमारी ताकत है। आत्मनिर्भर भारत के लिए हमारी ऊर्जा का स्रोत है। अब यहाँ पर वाइब्रेंट डेमोग्राफी से क्या मतलब है, जैसे कि अभी इंडिया में जो है फिफ्टी परसेंट से अधिक जो आबादी है वह पच्चीस वर्ष से कम उम्र के लोगों की है।
ठीक है, तो यहाँ के पचास परसेंट से ज़्यादा जनसंख्या जो है वह पच्चीस वर्ष से कम उम्र के युवा लोग यहाँ पे इंडिया में हैं। तो उसी के बारे में कहा गया है कि दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रेंट डेमोग्राफी हमारी ताकत है, जो कि आत्मनिर्भर भारत के लिए हमारी ऊर्जा का स्रोत है। नेक्स्ट है डिमांड। हमारी अर्थव्यवस्था में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है, जो ताकत है, उसे पूरी क्षमता से इस्तेमाल किए जाने की ज़रूरत है। जैसे कि डिमांड और सप्लाई क्या है, जैसे कि यहाँ कहीं भी डिमांड बढ़ती है तो सप्लाई भी बढ़ती चली जाती है, यानी कि जिस चीज़ की डिमांड जितनी होगी उसकी पूर्ति के लिए कंपनीज जो है वह उतनी ही उस चीज़ को बनाती है। तो क्या यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि देश में स्वदेशी चीज़ों की ज़्यादा उपयोग करें, जो कि इंडिया की कंपनी हो और इंडिया में वो वस्तु बनी हो। तो आप लोग वहाँ पर ज़रूर चेक कीजिएगा जिसमें मेक इन इंडिया लिखा हो। आप देश में ही बने सामानों का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग कीजिए, जिससे कि ये डिमांड और सप्लाई का चेन भी इंडिया में ही बना रहे। ठीक है, तो ये था दोस्तों आत्मनिर्भर भारत के अभियान से जुड़े शब्द जो कि नरेंद्र मोदी जी के द्वारा चर्चा किया गया था, जो कि पांच पिलर्स बताए थे उन्होंने आत्मनिर्भर अभियान के भारत के लिए। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, वीडियो पर कमेंट भी ज़रूर कीजिए, आप अपना व्यूज़ भी यहाँ बताइए, वीडियो कैसा लगा ये भी आप हमें कमेंट करके बताइए। Thank you.